हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल डिज़ाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। देखिए ये डिज़ाइन हमारा कितना सुंदर, कितना प्यारा डिज़ाइन है, बहुत प्यारा लग रहा है बना हुआ। ये डार्क लाइट दोनों कलर में बहुत सुंदर डिज़ाइन बनकर आता है। सीधी तरफ से ये देखिए ऐसे, और उल्टी तरफ से भी ये बिल्कुल सफाई से इस तरह से बनता है। और बहुत आसान डिज़ाइन है ये, बहुत आसान, बड़े आराम से आप इसे बना लोगे। तो इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो फोर के मल्टीपल से, चार फंदे चार फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपके दो फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए, तो ये पैटर्न हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। इस डिज़ाइन को आप gents, ladies या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हो, चाहे लेडीज़ के जैकेट में cardigan में, चाहे जेंट्स के स्वेटर में फुल cardigan में, चाहे बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, कैप वगैरह में, किसी भी चीज़ में डालिए, ये अच्छा ही लगेगा बनकर। इसके लिए सिलाई में मैंने फंदे डाल लिए हैं, एटीन फंदे लिए हैं हमने सिलाई में। आपने पहले नीचे बॉर्डर बनाना है, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए नीचे बॉर्डर बना लेंगे। अगर किसी भी प्रोजेक्ट में आपने फंदे बढ़ाने हैं तो वो फंदे आपने उल्टी तरफ से बढ़ा लेने हैं, क्योंकि सीधी तरफ से ये हमारा डिज़ाइन यहाँ पर स्टार्ट होता है। तो सीधी तरफ से यहाँ पर देखिए इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो स्टार्टिंग के दो फंदे पहले हमारे सीधे आएंगे, ठीक है, एक और ये दो। दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, ये दो, ये दो फंदे हैं ना हमारे, किसी भी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है हमने। देखिए एक दो, यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से ऐसे सिलाई के नीचे ऐसे सिलाई डालेंगे, यहाँ से एक लूप बना लेंगे। इस लूप को इस तरह से सिलाई में डाल देंगे। फिर ये एक लूप और ये एक फंदा, इन दोनों को दो का एक कर देंगे आगे से सिलाई डालते हुए, इस तरह से। दो का एक करने के बाद ये एक फंदा सीधा। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फोर फोर के मल्टीपल से और दो ही फंदे एक्स्ट्रा चाहिए। तो देखिए ये फोर फंदे हमारे जो है ना, इन्हीं फोर फंदों को पूरी सिलाई में आपने रिपीट करते जाना है। तो दोबारा से इस डिज़ाइन को रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, ये दो, इन दो फंदों को छोड़ देंगे आगे, ठीक है। ये वाला फंदा यहाँ है, ये दो फंदे यहाँ है। अब यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ऐसे सिलाई को डालेंगे, यहाँ से एक लूप बना लेंगे इस तरह से। इस लूप को ना तो बहुत ज़्यादा लंबा ना टाइट करना है, हमने मीडियम रखना है, ठीक है। तो अब ये लूप हो गई, ये फंदा हो गया। इन दोनों में आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे।
इस तरह से करते हुए दो का एक और एक फंदा सीधा। यहाँ पर हमारा कोई भी फंदा ना कम हुआ है ना बड़ा है, सेम टू सेम वैसे ही हमारे फंदे चलते जाएँगे। अब इसी डिज़ाइन को जितने भी सिलाई में आपके फंदे हैं ना, ऐसे ही आपने चलाते जाना है। दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब इन दो फंदों को छोड़ेंगे, इस फंदे को भी छोड़ेंगे। यहाँ पर ऐसे सिलाई को डाला, यहाँ से लूप बना लिया, वापस लिया इस तरह से सिलाई में, ये लूप और ये फंदा, इन दोनों को आगे से ऐसे सिलाई डालते हुए दो का एक कर देना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, अब फिर से एक, ये दो, इन दोनों फंदों को छोड़ेंगे, ऐसे सिलाई को डालेंगे, एक लूप बना लेंगे, फिर वापस लेंगे ऐसे। अब ये लूप हो गई, ये फंदा हो गया, इन दोनों में इस तरह से डाला, दो का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे उल्टे, इस तरह से करते हुए हम ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब उल्टी तरफ से देखिए, उल्टी तरफ से हमने क्या करना है, सीधी तरफ से ये दो दो फंदे जो हमने ये उल्टे बनाए हैं ना, ये दो दो फंदों को उल्टी तरफ से सीधा बनाना है। तो स्टार्टिंग में पहले हमारे ये दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ। अब इन दो फंदों को जिन्हें हमने सीधा बनाया था सीधी तरफ से ना, इन्हें हमने बांधा हुआ है, इन दो फंदों को उल्टा बनाएंगे। अब फिर से धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ये पूरी रो सेम टू सेम ऐसे ही बनती जाएगी। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, और ये लास्ट के दो फंदे हमने सीधे बना लेने हैं इस तरह से। ऐसे करते हुए हमने सेकंड रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो थर्ड हमारी सीधी तरफ से, तो रो थर्ड में पहले क्या करेंगे, इस स्टार्टिंग के फंदे को चाहे उतारिए चाहे बनाइए, ये आपकी मर्जी है। फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब हमने क्या करना है, ये दो फंदे सीधे हैं ना, इन दो फंदों के बीच में एक फंदा यहाँ से ये वाला उल्टा अंदर आएगा, एक फंदा यहाँ से उल्टा अंदर आएगा। तो कैसे करेंगे देखिए, पहले ना इस सेकंड फंदे को, सीधे फंदे को ऐसे सिलाई डाल के थोड़ा सा लूज कर लीजिए। अब आगे से सिलाई डालेंगे सेकंड फंदे में, पहले ना इसे सीधा बना लेंगे।
बनाया। अब इस उल्टे फंदे को भी इस तरह से सीधा बनाएँगे। दोनों फंदों को सीधा बना लिया। अब इन दोनों फंदों को ऐसे सिलाई में से निकाल दिया। अब देखिए अपने आप ये पीछे से ये वाला फंदा अंदर आ गया और ये वाला फंदा बाहर चला गया। अब इसी तरह से फिर से हमने करना है सीधे फंदे को यहाँ उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है। तो पीछे से पहले इस उल्टे फंदे में दूसरे फंदे में इसमें सिलाई डालते हुए इसे सीधा बना लेंगे। इसे बनाया। अब इस फंदे को भी ऐसे आगे से सिलाई डालते हुए सीधा बना लेंगे। अब इन दोनों को निकाल दिया। अब देखिए दोनों तरफ से एक फंदा इधर से एक इधर से, ये दो फंदे हमारे अंदर आ गए और ये दोनों तरफ इस तरह से ये दोनों फंदे बाहर टर्न कर गए। अब इसी डिज़ाइन को चार फंदों को ही पूरी सिलाई में हमने रिपीट करते जाना है। दोबारा से रिपीट करेंगे तो देखिए क्या करेंगे, सेकंड फंदे को थोड़ा सा ऐसे लूज किया, इसे आगे से सिलाई डालते हुए सीधा बना लेंगे इस तरह से। अब ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। ये दोनों फंदे सीधे बनाने के बाद फिर सिलाई में से ऐसे इसे निकाल देंगे। ये बिल्कुल आसान तरीका है हमारा फंदों को ऐसे ट्विस्ट करने का। अब इन दो फंदों को करना है तो कैसे करना है, ये फंदे को हमने क्योंकि पीछे से अंदर लेके आना है, इसे आगे से यहाँ लेके आना है, तो कैसे करना है, पीछे से सिलाई डालनी है। ऐसे सिलाई डालते हुए इसे पहले सीधा बना देना है, ठीक है। इसे सीधा दूसरे फंदे को सीधा बनाया है तो अब पहले फंदे को भी हमने सीधा बनाना है, तो इसे भी ऐसे सिलाई डालिए, आप सीधा बना लीजिए, दोनों को निकाल देंगे इस तरह से। अब इस ऐसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में हमने रिपीट करते जाना है। पहले ऐसे दूसरे फंदे में सिलाई डाली, इसे सीधा बनाया, फिर इस उल्टे फंदे को सीधा बना लिया इस तरह से। अब पीछे से पहले ऐसे सिलाई डाली सेकंड फंदे में, इसे सीधा बनाया, अब आगे से इस फंदे को सीधा बना दिया इस तरह से। ये सीधे फंदे हमारे क्योंकि सामने आने चाहिए ऐसे ऊपर, और उल्टे फंदे पीछे से हमारे अंदर आने चाहिए इस तरह से। इस बात का आपने ध्यान रखना है तो डिज़ाइन बहुत आसानी से आपका बनता जाएगा। फिर से देखिए यहाँ पर सेकंड फंदे को बनाएंगे, सीधे फंदे को हमने बना लिया पहले, फिर इस उल्टे फंदे को भी बना लेंगे, तो ये उल्टा फंदा अंदर आ गया। अब उल्टी तरफ से पहले ऐसे सेकंड फंदे में डालेंगे, इसे बनाया, फिर इसे बना लिया, तो ये भी सेम ऐसे ही चार फंदों का डिज़ाइन बन गया। अब ये लास्ट के फंदे को हम उल्टा बना लेंगे, ठीक है। अगर एक दो फंदे, जैसे इसके लिए चार चार के मल्टीपल से दो ही फंदे हमने एक्स्ट्रा डाले हैं, किसी भी प्रोजेक्ट में अगर एक दो फंदे आपके ज़्यादा हो जाएंगे तो दोनों तरफ आप दो दो फंदे सीधे या उल्टे आप ऐसे भी डाल सकते हो, ठीक है। अब उल्टी तरफ से ये वाली पूरी रो, फोर्थ रो हमारी उल्टी उल्टी ही आएगी।
उल्टी तरफ से, क्योंकि यहाँ पर सी, सारी सिलाई हमारे सीधे फंदे बनाए हैं ना हमने, उल्टा फंदा तो कोई बनाया ही नहीं सीधी तरफ से। तो इसी तरह से आपने ये पूरी रो हमारी उल्टी उल्टी बना लेनी है। फोर्थ रो, ये चार सिलाइयाँ हमने बनाकर कंप्लीट कर ली। अब ये पांचवी सिलाई हमारी, पांचवी सिलाई सीधी तरफ से। अब देखिए क्या करना है, इसी डिजाइन को डालना है, पर इस डिजाइन को हमने यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर डालना है। तो इसे बनाने के लिए देखिए हमने क्या करना है, पहले फंदे को पहले उल्टा बनाया, फिर धागा दूसरी तरफ किया, ये एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, ठीक है। ये एक फंदा सीधा बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करते हुए ये दोनों फंदे उल्टे बनेंगे। अब यहाँ से ये इन दो फंदों को छोड़कर यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट हो रहा है। ये एक, ये दो, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे सीधे हैं, इन दो फंदों को बांधने वाला डिजाइन डालेंगे। तो यहाँ पर सिलाई डाली, इस तरह से ये लूप बना ली, इस लूप को ऐसे सिलाई पर लिया, आगे से सिलाई डालते हुए दोनों फंदों को दो का एक कर दिया। अब ये एक फंदा सीधा, अब दो फंदों को छोड़िए, इन्हीं चार फंदों को पूरी सिलाई में रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब फिर से इन दो फंदों को ऐसे छोड़ेंगे, ऐसे सिलाई डाल लेंगे, ठीक है। उसी तरह से सेम टू सेम डिजाइन को हमने बनाते जाना है। यहाँ पर डाल दिया था इस लूप को, इन आगे से सिलाई डालते हुए इन दो फंदों को दो का एक कर लिया, ये एक फंदा सीधा, सेम वो ही डिजाइन है हमारा। फिर से धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, दोनों को छोड़ेंगे, ऐसे सिलाई को डालेंगे। यहाँ पर आपने ये इस बात का ध्यान रखना है कि हमने किसी भी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है। ये देखिए, किसी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है। इसे छोड़ दिया, इसे छोड़ दिया, ये भी फंदा हमारा छूट गया। सिर्फ सिलाई के नीचे यहाँ पर ऐसे सिलाई को डालना है आपने और इसे सीधा बना लेना है। वापस लेंगे, दो फंदों में आगे आगे से सिलाई डालेंगे, इन दोनों में फंदा और लूप दो का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा। अब फिर से धागा अपनी तरफ दो उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए ये पूरी पांचवी रो हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सिक्स बनानी है हमने उल्टी तरफ से, तो इस फर्स्ट फंदे को चाहे उतारिए चाहे बनाइए, आपकी मर्जी। अब ये एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे।
धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करते हुए लास्ट के दोनों फंदे हम उल्टे बना लेंगे। ऐसे करते हुए हमने सिक्स रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सेवन बनानी है हमने सीधी तरफ से। रो सेवन भी बहुत आसान है इसकी। इस फर्स्ट फंदे को चाहे उल्टा चाहे सीधा बना लीजिए इस तरह से, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब अब यह फंदा सीधा है, अब ये उल्टे फंदे, एक फंदा उल्टा यहाँ आएगा, एक फंदा यहाँ आगे आ जाएगा। तो पीछे से पहले उल्टे फंदे में इस तरह से सिलाई डालेंगे, ठीक है, इसे सीधा बना लेंगे। अब आगे से सीधे फंदे में सिलाई डालते हुए इसे भी सीधा बनाएंगे और इन दोनों फंदों को निकाल देंगे इस तरह से। अब ये उल्टा फंदा यहाँ सीधा यहाँ लेके आना है तो आगे से सिलाई डालनी है पहले सीधे फंदे में, इसे सीधा बना लेंगे। अब इस फंदे को भी सीधा इस तरह से। अब फिर से पीछे से सिलाई डालेंगे, सेकंड फंदे में इसे बनाएंगे। अब आगे से इस फंदे को सीधा बना देंगे। फंदे सारे हमारे ये सीधे ही बनेंगे। अब आगे से सिलाई डालेंगे, इस सीधे फंदे में इसे बनाएंगे, फिर इस फंदे को भी सीधा बना देंगे और दोनों को निकाल लेंगे। अब ये फंदा यहाँ ये आगे लेके आना है तो पीछे से सिलाई डालनी है हमने, इसमें सीधा बनाया, फिर इस फंदे को सीधा बना लिया, दोनों को निकाल देंगे। अब फिर से सेकंड फंदे को थोड़ा सा ऐसे लूज किया, इसे सीधा बना लिया। अब आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे, दोनों को निकाल देंगे। दो दो फंदे बनाने के बाद हमने सिलाई से देखिए निकाल रहे हैं, इसे बनाया, इसे बनाया, दोनों को निकाल दिया। अब इस सेकंड फंदे को थोड़ा सा ऐसे लूज करेंगे, इसे सीधा बना देंगे, फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। ये लास्ट का फंदा हम उल्टा बना लेंगे। अब इसके बाद हमने क्या करना है, एट्थ रो बनानी है अपनी, आठवीं सिलाई। आठवीं सिलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी और उसके बाद इसे फर्स्ट रो से हमने दोबारा से रिपीट करना है। फर्स्ट रो से यहाँ से कोई भी कंफ्यूजन हो तो वीडियो को एक बार दोबारा से देख लीजिए, लेकिन बहुत डिटेल में मैं बताया है मैंने, तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आगे आगे बनाते जाओगे तो इस तरह से ये पैटर्न आपका बनता जाएगा। बहुत प्यारा, बहुत आसान और बहुत सुंदर डिज़ाइन है, न्यू डिज़ाइन है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। किसी भी प्रोजेक्ट में ट्राई करेंगे मेरे साथ, फिर शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आज की वीडियो को आपको अच्छी लगी हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है आपने।
वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। प्लीज़ लाइक का बटन अभी दबा देना और वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए, मुझे आपकी हेल्प की बहुत ज़रूरत है। फिर मिलूँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.